नमस्कार दोस्तों, नई सोच नई दिशा में आपके एक बार फिर से स्वागत है। तो पूर्व सैनिकों के आश्रितों के लिए भरे जाएंगे स्टाफ नर्स के 91 पद। कितने पद किस कैटेगरी में भरे जाएंगे और ये भर्ती कब होगी उसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। जो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। इस चैनल के माध्यम से जितने भी आपके हमीरपुर बोर्ड की तरफ से एग्ज़ाम हो चुके हैं उनके ओल्ड क्वेश्चन पेपर की रिवीजन भी करवाई जा रही है और साथ में आपको हर सप्ताह जितने भी गिरिराज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं उनकी वीडियो भी आपको चैनल के माध्यम से उपलब्ध करवाई जा रही है। तो प्लीज़ वीडियो में अंत तक बने रहें। तो प्रदेश सरकार द्वारा पूर्व सैनिकों के आश्रितों के लिए स्टाफ नर्स के आपके 91 पद भरे जाएंगे। ये जान और ये जो भर्ती होगी बैच वाइज आधार पर ये भर्ती करवाई जाएगी। ये जानकारी दी आपके जिला रोजगार अधिकारी ऊना के जो है अनीता गौतम के द्वारा बताया गया कि जो सामान्य श्रेणी में पूर्व सैनिकों के आश्रितों के लिए 2015 का बैच होगा, इसमें आपके स्टाफ नर्स के 36 पद भरे जाएंगे। सामान्य आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग से संबंधित पूर्व सैनिकों के जो बच्चे हैं उनके 2019 का बैच होगा, इसमें 9 पद भरे जाएंगे। नेक्स्ट बात करें सामान्य श्रेणी में स्वतंत्रता सेनानियों के आश्रितों के लिए 2019 का बैच होगा और इसमें एक पद भरा जाएगा। सामान्य श्रेणी में खेल कोटा में जो आपके उनका जो बैच होगा 2019 का बैच होगा और उसमें 3 पद भरे जाएंगे स्पोर्ट्स कोटे में। नेक्स्ट बात करें अनुसूचित जाति में पूर्व सैनिकों के आश्रितों के लिए 2019 का बैच होगा, इसमें 17 पद भरे जाएंगे। नेक्स्ट बात करें एससी बीपीएल से संबंधित पूर्व सैनिकों के आश्रितों के लिए अप श्रेणी में अप टू डेट का बैच चला हुआ और इसमें आपके 3 पद भरे जाएंगे। नेक्स्ट बात करें ओबीसी स्वतंत्रता सेनानी के लिए आश्रित श्रेणी का भी अप टू डेट बैच चला हुआ है और इसमें एक पद भरा जाएगा। जिला रोजगार अधिकारी अधिकारी के द्वारा ये बताया गया कि जो भी अभ्यर्थी जिनका नाम रोजगार कार्यालय में दर्ज है वे अपने रोजगार प्रमाण पत्र सहित 3 दिसंबर से पूर्व संबंधित रोजगार कार्यालय में संपर्क करना सुनिश्चित कर लें ताकि उनका नाम संबंधित विभाग को भेजा जाए। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।